नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। अब हम बात करेंगे आपका गोल्ड और सिल्वर में इस वीक कैसा रह सकता है, यानी कि 11 तारीख से लेकर के जो है आपके 11 से लेकर के 15 तारीख के बीच का मार्केट कैसा रह सकता है Gold Silver क्रूड ऑयल के लिए। तो एक अनुमान जो मुझे समझ में आता है astrology के बेस पे, वह आप लोगों को बतलाऊंगी। जैसा कि पिछले हफ्ते मैंने आपको 4 तारीख से लेकर के जो है 7 तारीख तक का Gold Silver क्रूड ऑयल के लिए जानकारी दी गई थी, तो बड़ी सही और सटीक साबित हुई। बहुत से लोगों ने फ़ोन भी किया, मैसेज भी किया। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है। और जो लोग भी Gold Silver में काम करते हैं, लगातार नुकसानी उठा रहे हैं, तो आप ज्योतिष की गणनाओं के आधार पर भी इस मार्केट को काम करके देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम आगे देखेंगे कि क्या स्थिति बनेगी, लेकिन सबसे पहले डिस्क्लेमर पढ़ना आपके लिए अति अनिवार्य है। हमारी सारी गणना astrology के बेस पर रहती हैं। जब भी आप मार्केट में काम कर रहे हैं, मार्केट का रुख जरूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें, इसके बाद ही आप ज्योतिष की जानकारियों को देख सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि मैंने आप लोगों को क्या बतलाया था। सोमवार के मार्केट में मैंने पहले कहा था कि आपको डाउन में सुधार देखने को मिला मिलेगा, तो यहाँ पर हमने अच्छी तेज़ी जो है हमको देखने को मिली थी। इसके साथ साथ जो है हमने मंगलवार के मार्केट के लिए आप लोगों से कहा था कि पहले मद्दा होगा और फिर कुछ अप हो सकता है, तो इसी प्रकार से हमको वहाँ पर अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। और जो सोना था आपका पैंसठ हज़ार एक सौ चालीस तक गया था और चांदी भी चौहत्तर हज़ार जो है चार सौ पार कर पार कर गई थी। क्रूड ऑयल में यहाँ पर जो है कुछ मद्दा देखने को हमको मिला था। इस प्रकार से हमने बुधवार के लिए आप लोगों से कहा था कि इस दिन कुछ अपसाइड मार्केट देखने को मिलेगा, तो इस दिन जो है मार्केट अपसाइड ही हमको देखने को मिला था Gold Silver का। और गुरुवार के दिन यानी कि आज के लिए मैंने कहा था इसमें भी जो है आप लोगों को कि दोनों साइड मार्केट हमको देखने को मिलेगा, तो उस प्रकार से रहा, दोनों साइड ही चला और अंत में जो हमने देखा शाम के समय मार्केट में हमें जो है तेज़ी देखने को मिली, क्योंकि इस दिन ग्रहों के परिवर्तन जो हो जाते हैं तो वह मार्केट की दिशा बदल देते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि सोमवार से शुक्रवार तक क्या स्थिति बन सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, 11 मार्च 2024 यानी सोमवार का दिन रहेगा। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र रहेगा रात को ग्यारह बजकर दो मिनट तक। इसके बाद रेवती नक्षत्र हो जाएगा और मीन राशि का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। मीन राशि में चंद्र, राहु, बुध का योग बना हुआ है। समसप्तक योग में सामने केतु हैं, केंद्र में मंगल मकर राशि के हैं, गुरु हर्षल हैं और मेष लग्न की कुंडली बन रही है। भेद देखेंगे तो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में आर्द्रा, पूर्वाषाढ़ और हस्त नक्षत्र का भेद होगा।
इनके प्रभाव से मार्केट की क्या गतिविधि बन सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह गणना के अनुसार जो एक अनुमान निकलता है, इसके अनुसार जो है मार्केट में कुछ डाउन के बाद कुछ पॉजिटिव या कुछ तेज़ी हमको देखने को मिल सकती है। अब आगे हम देखेंगे 12 मार्च। जी हाँ दोस्तों, 12 मार्च मंगलवार का दिन रहेगा और रेवती नक्षत्र का प्रभाव रहेगा आपको रात के आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक। इसके बाद अश्वनी नक्षत्र का प्रभाव आ जाएगा, मीन राशि का प्रभाव रहेगा और रात को आठ बजे के बाद से मेष राशि का प्रभाव हमको देखने को मिलेगा। यानी कि पुनः दो राशि दो नक्षत्रों का परिवर्तन होगा तो मार्केट किसी भी दिशा में जा सकता है। तो यहाँ पर आप मार्केट को, मार्केट का रुख आपको विशेष देखना पड़ेगा। अगला हम देखेंगे बुधवार। बुधवार यानी कि तेरह मार्च 2024 अश्वनी नक्षत्र रहेगा और शाम के बाद से भरणी नक्षत्र आ जाएगा साढ़े छः बजे के बाद से मेष राशि पूरे दिन रहेगी। यदि इस दिन की हम गणना देखेंगे तो इस दिन जो है बुध का उदय होने वाला है। तो बुध भी अपना एक विशेष प्रभाव मार्केट पर रखते हैं। हो सकता है बुध के प्रभाव से मिक्स मार्केट में हो सकता है कुछ डाउन की स्थिति देखने को हमको मिले, ऐसी स्थितियाँ बन सकती हैं, लेकिन रुख देखना आपके लिए अति अनिवार्य है और चाल जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब हम देखेंगे चौदह मार्च 2024 का मार्केट क्या रह सकता है। तो गुरुवार का दिन रहेगा, भरणी नक्षत्र रहेगा चार बजकर पचपन मिनट तक। इसके बाद कृतिका नक्षत्र रहेगा, मेष राशि रहेगी और रात को साढ़े दस बजे के बाद से वृषभ राशि का प्रभाव भी आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस दिन सूर्य जो है मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, जब इतने सारे परिवर्तन होते हैं ग्रहों के तो इनका क्या विशेष प्रभाव समझ में आता है वह मैं आप लोगों को बतलाती हूँ। तो इसके प्रभाव से यदि हम देखेंगे तो मिक्स मार्केट में हो सकता है कुछ पॉजिटिव की स्थिति हमको देखने को मिले। और आगे आगे हम देखेंगे कि जो है आपका शुक्रवार का मार्केट क्या रह सकता है। शुक्रवार के मार्केट की यदि हम गणना देखेंगे यानी कि 15 मार्च 2024 की, तो इस दिन जो है कृतिका नक्षत्र रहेगा शाम को चार बजकर सात मिनट तक। इसके बाद रोहिणी नक्षत्र आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस दिन फिर कुंभ राशि में मंगल का प्रवेश होगा शाम को छः बजकर के आठ मिनट से और वृषभ राशि पूरे दिन रहेगी। तो जी हाँ दोस्तों, जब ऐसे परिवर्तन रहते हैं तो इसके हिसाब से मार्केट में हो सकता है डाउन की स्थिति में थोड़ा बहुत सुधार की संभावना बने। तो इस प्रकार से जो astrology के बेस पे जो सारी ग्रह गणना के आधार पर एक अनुमान अंदाज जो समझ में आया वह मैंने आप लोगों को बतलाया। लेकिन कार्य करने से पहले मार्केट का रुख जरूर देखें, अपने स्वविवेक का उपयोग जरूर करें। इसके बाद ही आप ज्योतिष की जानकारियों को देख सकते हैं। और आप हमारे कार्यालय से गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty है, Nifty बैंक है, क्रूड ऑयल है, इनका दैनिक वीकली मंथली प्रेडिक्शन ले सकते हैं। टाइम पे हम जान सकते हैं कहाँ पे तेज़ी कहाँ पे मंदी के योग बन सकते हैं। यह सारी गणना astrology के बेस पे जान सकते हैं और क्या लेवल्स निकल सकते हैं वह भी आप जान सकते हैं। तो वीडियो जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए।
और जुड़ने के लिए लोग पूछते हैं तो जो हमारा कार्यालय का नंबर रहता है आप इसी पे संपर्क कर सकते हैं। तो आप सभी लोगों को महाशिवरात्रि पर्व की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। और इसके साथ महाशिवरात्रि पर्व पर भगवान शिव जी का पंचामृत से ज़रूर अभिषेक कीजिए, साथ में रुद्राभिषेक ज़रूर कीजिए और गंगा जल, नर्मदा जल या फिर आप गन्ने के रस से, आंवले के रस से या फिर अनार के रस से भगवान शिव का अभिषेक ज़रूर करें। इससे आर्थिक स्थिति में सुधार होता है। तो धन्यवाद।